E-learning गुरूजी Strength का मतलब है आपके positive points जहां आपको लगता है कि आप strong है और weakness का मतलब है जहां आपको लगता है आप weak है यानि कमजोर है तो आईए interview में आप अपने strengths के बारे में इस प्रकार से बताएंगे जैसे मैं समस्या को हल करने वाला बेखती हूँ I am a problem solving person मैं काम के प्रती काफी serious रहता हूँ और मुझे प्रेरित करने की जरूरत नहीं पड़ती I am a very serious about my work and self motivated person मैं एक मेहनती और जल्दी सीखने वाला बेखती हूँ I am a hard working and quick learning person अब बात करते हैं आपकी weakness के बारे में Weakness आप इस तरह से बताएंगे जैसे जब मैं काम कर रहा होता हूँ और कोई मुझे disturb करता है बिना reason के तो मुझे बहुत गुसा आता है When I am at work and anyone disturbs me without any reason, then I get angry जब कोई मुझे help मांगता है तो मैं उसको ना नहीं कर सकता Someone asks for help, I cannot say no and I feel this is my another weakness तो ये था दोस्तों सबसे आसान तरीका interview को crack करने का इस तरह के simple जवाब देकर आप interviewer को impress कर सकते हैं और वो आपको select कर देगा अब आप से कोई आपके strengths और weakness के बारे में पूछेगा तो बेहिचक आप इस तरह से बोल दीजिए तो ये था आज का important interview question का answer इसी तरह हम और भी interview के questions and answers लेकर आएंगे हमारे अगले वीडियो में तो आप तब तक के लिए हमारे वीडियो को like वर share जरूर कीजिए और जिन लोगों को इसकी जरूरत है उन तक ये वीडियो पहुँचा करके लोगों की help कीजिए जिनको interview में इस सवाल का जवाब देने में problem होती है तो दोस्तों हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें और मिलते हैं आपसे हमारी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद